नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अभय प्रताप और आप देख रहे हैं AP Drawing.
तो दोस्तों आज हम आपको बहुत ही आसान तरीके से टू नंबर की हेल्प से crow का चित्र यानी कौवा का चित्र बनाना सिखाएंगे। आपने बिल्कुल सही सुना दोस्तों। बस आप जल्दी से marker paper pencil उठा लीजिएगा और हमारे साथ ही बनाना शुरू कर दीजिए। वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। यहाँ पर आपको पहले टू नंबर लिखना होगा। इस तरह आप एक टू नंबर लिखेंगे, इधर ले जाइएगा, इसको हम हल्का सा नीचे की तरफ यहाँ पर बढ़ा देंगे। इस तरह आप टू नंबर लिख दीजिएगा। टू नंबर लिखने के बाद ध्यान से देखिएगा, यहाँ से दोस्तों आपको एक छोटी सी लाइन नीचे की तरफ बढ़ाना होगा। एक लाइन आप इधर हल्का सा अंदर की तरफ करते हुए बढ़ाइएगा। इधर से आपको हल्के से तिरछी लाइन ड्रॉ करना होगा, ये हो जाएगा। फिर बहुत ही आसानी से आप इसको डबल कर दीजिएगा। डबल हो जाने के बाद ध्यान से देखिएगा, आपको यहाँ पर छोटे छोटे हाफ हाफ सर्किल बनाने होंगे। ऊपर की तरफ बढ़ाएंगे, यहाँ से बढ़ाइएगा। और गाइज आपसे मेरा एक बहुत ही छोटा सा क्वेश्चन भी है, अगर आपको पता है हमारा नेशनल बर्ड कौन सा है यानी राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है, तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इधर हम करेंगे, फिर आपको जैसे जैसे आप आगे की तरफ बढ़ते जाएंगे उसी तरह आप इसको थोड़ा बड़ा बनाते जाइएगा। यहाँ से ऐसे करेंगे, इधर की ऐसे तरफ बढ़ाते जाइएगा। एक बार आप इधर से ऐसे रिपीट कर दीजिएगा, यहाँ पर लाकर आप ऐसे छोड़ दीजिएगा। अब देखिएगा, अब आपको जस्ट इसी के ऊपर के साइड में यहाँ से हल्का सा अंदर की तरफ करते हुए यहाँ से एक लाइन ड्रॉ करना होगा। अंदर की तरफ करिएगा, फिर बाहर की तरफ ले जाएंगे और नीचे की तरफ बढ़ाइएगा। यहाँ से हम आगे की तरफ ऐसे बढ़ा देंगे। अब आपको टू नंबर के इधर से यहाँ से नीचे की तरफ लाइन बढ़ाना होगा, हल्का सा ऊपर की तरफ करिएगा, फिर इधर हम बढ़ाएंगे, एक पतला सा यहाँ पर हो जाएगा और इसको ऐसे मिला दीजिएगा। इधर से आप बड़े बड़े इसके पंख बना देंगे, यहाँ से बढ़ाइए, ये हो जाएगा। यहाँ पर भी आप इसके सेम साइज जितना आपने इधर बनाया है उतना ही बनाइएगा। इधर इसको मिलाएंगे, थोड़ा यहाँ पे छोटा छोटा बनाइएगा। इस साइड भी आप ऐसे छोटे छोटे इसके पंख बना दीजिएगा। अब ध्यान से देखिएगा, आपको आगे के सिरे पर इसका कैसे चोंच बनाना है। पहले तो आप इधर हल्का सा अंदर की तरफ करते हुए यहाँ पर हाफ सर्किल बनाइएगा। इधर से हम बढ़ाएंगे और इधर लाकर ऐसे छोड़ देंगे। इसको आगे की तरफ यहाँ पर ऐसे बढ़ाइएगा, डबल करेंगे अंदर की तरफ, थोड़ा नीचे की तरफ लाइन बढ़ाएंगे। बहुत ही आराम से करिएगा इसको। हम चाहे तो आप पहले यहाँ पर we letter भी लिख सकते हैं दोस्तों। इधर से एक लाइन ड्रॉ करिए, फिर अंदर की तरफ बढ़ा दीजिएगा। अब आपको इसके सीध में एक छोटा सा पॉइंट यहाँ पर लगाएंगे, इसकी हेल्प से हम बनाएंगे आई। फिर दोस्तों एक छोटा सा आप यहाँ पर ऐसे सर्किल बना दीजिएगा, ये हो जाएगा। आगे के सिरे पर आप ऐसे छोटे छोटे लाइन ड्रॉ कर देंगे, इसके सर्किल के जस्ट ऊपर ही छोटे छोटे लाइन ड्रॉ करिएगा। लाइन ड्रॉ जाने के बाद ऊपर के साइड में भी आपको ऐसे छोटे छोटे लाइन यहाँ पर ड्रॉ करना होगा।
यहाँ तक आप ऐसे लाइन को बढ़ा दीजिएगा। इधर थोड़ा सा हम ब्लैक कर देंगे। यहाँ से भी आप ऐसे छोटे छोटे लाइन ड्रॉ करके इसको ब्लैक कर दीजिएगा। इधर से हल्का सा अंदर की तरफ ले जाएंगे। अंदर की तरफ ले जाते हुए आपको ऐसे ले जाना होगा, यहाँ से ले जाइए और इस वाले पोर्शन पे लाकर आप मिला दीजिएगा। इधर से आप चाहें तो एक इसका पंख बना सकते हैं, यहाँ पर भी बना दीजिएगा। थोड़ा सा एक लाइन ड्रॉ कर दीजिए। यहाँ से इसका लेग बनाना होगा, एक लाइन आप आगे की तरफ बढ़ाइएगा। बहुत ही आसानी से आप इसको डबल करिएगा। पहले चलिए इसका हम ये वाला हिस्सा पूरा बना देते हैं। आगे की तरफ करेंगे, यहाँ से डबल करिएगा, आगे की तरफ इधर बढ़ाइएगा, इसको भी हम ऐसे डबल कर देंगे। वन टू थ्री फोर आपको बनाना होगा। यहाँ से ले जाइए, इसको मिलाइएगा, एक यहाँ पे छोटा सा बनाइए। आगे की तरफ थोड़े छोटे छोटे आपको इसका नेल बनाने होंगे, यानी नाखून बनाना है। सेम आप इधर भी ऐसे रिपीट कर दीजिएगा। आगे की तरफ बढ़ाइएगा, यहाँ से डबल करिएगा और आगे की तरफ हम बढ़ाएंगे, इधर ऐसे डबल करेंगे, इधर से भी आपको डबल करना होगा। एक छोटा सा इधर बना दीजिए। छोटे छोटे आपको इसके नेल बनाने होंगे। यहाँ पर भी आप छोटे छोटे लाइन ड्रॉ कर दीजिएगा दोस्तों, ये हो जाएगा। और यहाँ पर आपको इस ग्रास बनाना होगा, यानी कि सरफेस बना दीजिएगा जहाँ पर हमारा ये crow बैठा है। इधर भी आप ऐसे छोटे छोटे ग्रास बना दीजिएगा तो बहुत ही खूबसूरत लगेगा। यहाँ से भी आप ऐसे छोटी बड़ी छोटी बड़ी लाइन को ड्रॉ कर दीजिएगा। तो ये हमारा बहुत ही आसान तरीके से टू नंबर की हेल्प से crow यानी कौवा का चित्र बनके तैयार हो गया। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को Like Share ज़रूर करिएगा।